तो आज का ब्लॉग स्टार्ट होता है मेरा यहां से और मैं यहां पर कर रही हूँ अपनी ऑइलिंग क्योंकि आज मैंने सोच आपना हेर वोश करने के लिए अभी गर्मियां का टाइम चल रहा है तो वन वीक तक नहीं रख सकते हैं मैं वन वीक पर वाश करती हूँ क्योंकि घर में रहती हूँ इंडूर तो ज्यादा मेरे बाल गंदे नहीं होते बट गर्मियों में मैं तीन नीन पर वाश करती हूँ लेकिन जब भी करती हूँ तो मैं ओईलिंग जरूर कर लेती हूँ वाश करने से पहले क्योंकि एक तो कलर बाल है तो वैसे ही ड्राई रहते हैं और ओईलिंग कर लेने से अच्छा होता है तो वैसे मैं रात को करती हूँ बटा रात को भूल गई थी तो मैंने सोचा कि दिन में ही कर लेती हूँ तो यहां मेरे पास जो भी कोई सीरम के सीजी खाली रहती है ना जो ब्लैक कलर की होती है सीरम वाली सो जब सीरम फिनिश हो जाता है तो मैं उसको अच्छे से वाश करके उसमें जो मैं आयल यूज करती हूँ जो भी और कोकनेट ओल होता है को या फिर कुछ होममीड ओल रहता है वह अगर रहता है तो मैं इस ही में डाल देती हूँ और इसकी वज़ह से मेरे को बहुत ईजी लग जाता है और इस से हाथ बहुत जादा मैसी नहीं होता है आप इस ट्रॉस ही उसको आप पूरे क्या बोलते है जड़ो में लगा सकते हैं और इसके बाद उसको मसाज कर सकते है तो यहाँ मैं मसाज कर रही हूँ अपनी फिंगर की हेल्प से तो जादा जड़ो को ही तेल की जड़ोत होती है आप चोटी बना लेनी है रात को बना के सोएंगे तो जादा अच्छा रहेगा अगर दिन में भी दो तीन घंटे आप छोड़ देते हैं तो प्रॉपर काम करता है तो इसके बाद हम चोटी बना लेंगे या फिर आप कुछ भी चोटी बना के उपर जूडा मत बनाईएगा को उसे बाल टूटते हैं चोटी बना लेंगे तो उससे क्या होता है आपके बालों में ऐसे खुला छोड़ देने पर न और उड़ जाता है बट जो चीज के लिए हम बेनिफिट्स के लिए लगाते हो वह हमको प्रॉपर बालों में नहीं मिल पाती है तो इसलिए हमें यहा कि अपने बालकनी का मेकवर क्लीनिंग करें तो मैंने थोड़ा बहुत अपने प्रोसेस स्टार्ट कर दिये ते जो धूलवाला काम होता है क्योंकि बहुत ज्यादा डस्ट हो गया था घर जले गया थे बहुत दिन से बालकनी का सिर्फ स्विंग का यूज रहा था नीचे का यूज नहीं होते क्योंकि गर्मियों में बैटने का मन करता है बालकनी में इतना अच्छा वेजर होता है साम को तो और स्विंग की वज़े से सिर्फ एक जने बैठ सकता है और नीचे का गंदा हो गया था तो उसमें मैंने कुछ इसकी वज़े से सफाय नहीं हो पा रही थी तो मैंने सोचा आज इसका मेक ओवर करते हैं क्लीनिंग करते हैा इनकी सफाय करती है तो पहले मैं जितने भी स्ट्रोल का काम के थी अम्हें दिए जो भी रखा था मैंड बालकनी में उसको मैंने हटा दिया और इससे क्या होते है ज गर्षाब होगा और यह सारे मैट्स होगे तो इधर ही रखे थी अभी मैं इसको साफ कर देखा इसको पानी से धोगी फुड़ा सा बैठने लाइक हो जाएगा यह मेरा बाल कि नि फुरसा समानमान रख दिया था अभी यह सारे इस चीज़े फूल्ड करके यह सफाई कर लूँ मैं सो बहुत दिन से इस बालकनी का ना बहुत जादा यूज नहीं होता है ऐसी चीज़े मैं रखे थे जिनको रखने का कोई वजूद नहीं है मतलब यह सब चिकू के जो मैट्स बहुत सारे मैट्स है मेरे पास तो मैंने से और अपने लिए एक मतलब बैठने का जगए बनाते हैं अभी छुट्टिया चल रही है तो बालकनी के अच्छी का यूज होती है चिकू भी बैठेगा थेगा थोड़ा से हम लोग ड्रॉइंग करेंगे कुछ टॉइस लेकिया प्ले करेंगे तो एक अपना मतलब हम इसको यूटिलाइज कैसे करना है क्योंकि स्विंग पर एक ही जाने बैठ सकते हैं फिर मैंने आइडिया लगाए कि इसके नीचे सारे मैट्स वगर डाल देते हैं पूरे गद्यदार और यहां पर मैं इनको अच्छे से क्लीन कर रही हूं क्योंकि बहुत गंदा जम गया थ तो मैंने सरफ लगा कि इसको अच्छे से रगड रगड के साफ किया थोड़ा सा जूले की वज़े सदिक्का थोड़ा थे क्योंकि यह बीच में है बिलकुल ना तो इधर उधर करने में बहुत ज़्यादा वह इधर हटी नहीं रहा थे क्योंकि वो तो फिक्स्ट है फिर भ लगा मेरा क्लीनिंग और मेरा थोड़ा सा जो सेट अप है वो कैसा लगा आपको कि अच्छे नीचे सारे डाल देते हूं एक तो अच्छे भी रहेंगे गद्यदार भी हो जाएंगे और सफाई भी हो जाएगी तो यह सारी मैंने चटाई या दरिया सब डाल दी लेकिन वहीं है कि थोड़ा से एक बार बारिश आगा वैसे तो मैंने आप देख रहूंगे उपर मैंने तरी डाला है वह कपड़े का है तो यहां मैंने पूरा अच्छे से सेट कर लिया मुझे लगता है घर का एक कोना ऐसा होना चाहिए जहां आप सुकून से बैठके एक साम की चाहिए या सुबर की चाहिए या फिर अपने फैमिली के साथ गप्पे साथ पर मार सको और बाहर क अग्वीर वीथर बहुत अच्छा दिखे तो आपके घर में एक ऐसा जगह होना चाहिए एक को ना जहां पे आप इसको बॉल सको कि this is my अपना सुकून प्लेस मिना रहे हैं इसको में बहुत पार इसको करती हूँर बहुत टाइप से करती हुँर इसको डिफरेंट डिफरे सब्सक्राइब कर देंगे तो एक ही जन इस पर बैठ सकता है इसे तीनों को मन किया तो प्रॉब्लम होती थी यह लाइट विछ भी लगी है जो रात को दिखेगा और यह वैंगलोर का वेदर यहां लगा देंगे पिल्लोस क्या है न कि यहां पर मुन को चुए भी आते हैं तो मैं कुछ अच्छा वाला पिल्लोस नहीं लगा सकती हूं क्योंकि काट उड़ दिये फिर दिक्कत हो जाएगा उपनाली की तरफ से आते हैं ओपर से यहां दो पुराने पिल्लोस लगा गाटे मितको धिक्षा अब जाएगा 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 ने में दो ती मिल्टा ही मैंने रखा और इसको वाश कर लिया बहुत ही जाद़ श्मूद्ध है और यह लगता है अगर आइलिंग करके आप हैर वोश करेंगे तो थोड़ा से कंडिशनर लगा लेजी उसी समय मैं पैंटीन का कंडिशनर यूज करती हूँ वह कलर है वाला अभी थोड़ा सा गीला है यह मैंने हलकलका सा कूम कर लिया है इसी टाइम पर अभी थोड़ा से इसमें हम हैर में अभी गीला है तभी इसमें शीरम लगाएंगे तो यह है मेरा सिरम जो की वाश करने के बद लगा लेटी थोड़ा सा सेट हो जाता है अभी हम दिखा रहे है अपने बाली क्या यूज चोटा अच्छा लग रहे है और ता उच्छा लगन निकाल दिया अपने निकाल दिया ड्राइंग करने के लिए भेजा था ना क्या बनाओगे वाव दिखाओ क्या बनाया हो एस्टरनोट बनाओगे वह दिखाओ क्या बनाया थे लिखाओ न शूमी न बहुत सुन्दर लगा था वाव नाइस गारी चीकू तुमने बनाया है चीकू ने बनाया है अभी चीकू क्या एस्ट्रोनौट बनाऊगे बाबली बाब कैछे बनाऊगे सुन्दर से बना तो थोड़ा देखो कैसे चीकू बनाता है ना जी को योदिंदे रहेंगे और जो कि आध़ रहेंगे और क्या रिचिकल老師 कि से.. चीकू अच्छा लग गया यह सेट अप कैसा लगा बालते हैं अच्छा लगता है यह बेक्ग्राउंड रेम्बू सो अभी आप लाइटिंग करोगे मेरे पास चाओल बचा हुआ है और मैंने बीन्स का भूझे बना दे सुबह में तो वह भी है तो हम सोच रहे है कि दाल चाओल दाल भी है वह सोच रहता है दही मैंने बहुत अच्छी जमाई है तो दही चौक दूगी चाओल ते रोटी बना दूंगी थोड़ी सी गरम-गरम और चावल एसो में आगे खालेंगे तो लंच का हमारा बहुत सिंपल फ्लान है सुबह मानदा रोटी और बील्स का भुजिया और अलू की सबजी तो वही थोड़ी बहुत है तो मिक्स आंड मैच करके खालेंगे रिष्ट करने से क्या फैदा gonna show me वाउ वाउ बुल्य में एक ugh थिखाना वाउ बुल्य दी रीद बच्छा अपने से बना दिया आजा तुम्हारा खाना ले डिया कम लुक अट यमी यमी फूड अच्छा होता है गुट फॉर हल्थ होता है रहता होता है राइस होता है आजो मैं खिला दो आजो यही खाओगे यहां पर मैं चीको को खाना खिला रही हूं खुद भी टेस्ट कर रही हूं क्योंकि देखना पड़ता है तीखा है कि यहां है तो मैं भी अपने दियूसी में ले लिए हूं कि मैं भी खाना रूप को बिखाना लगा पापा का खाना उनके रूम में दे जते हूं क्योंकि कॉल्स रहते हैं दो पहर में बहुत ज्यादा पानी तीखा लग रहे है कुछ भी तो तीखा नहीं है मिर्चिन परची है अच्छे अच्छे रहे हैं कि अच्छे विए बगए तीख कॉछ अच्छे गवर्ची क्वर्ची है कॉछ फाद कि अच्छे अच्छे हैं तो नहीं है काना मी काना किய जस्वाइ लग़ो काना में बन्हंचर को अए्मेर साहँ स्वाइज स्मंसे бросak comme लग़े साइज साहिए क्या इस चकते अबने काना फ़ैस員 जसे ँोंचर को कैका आखिछ gonna be the साथ हम आलवीदा लेते हैं आपसे आज के लिए मिलते हैं कल के ब्लॉग में next ब्लॉग में और तब तक के लिए बाय ठेक कियर खुश रही हो शब को खुश रखेए प्यार बाटते रही है और share कीजिए comment कीजिए जितना हो सके और subscribe भी कर लीजेगा अगर अच्छा लगे तो यह थी हमारे सिंपल सी लाइफ पूर्य दीम हम लों ऐसी कुछ न कुछ लड़ाई करते हैं जगडा करते हैं प्यार करते हैं डांस करते हैं मस्ती करते हैं रोते हैं और फिर हमारा दिन ऐसी कर जाता है झाल